Good morning students. Welcome to TSN, The School. Today we will do GK, Unit 5, Chapter 25, 26 and 27. So, let's start. Students, Unit 5th है हमारी Science and Technology. उसमें जो हमारा Chapter है, 24th, वो है Inventions जैनि किसने Inventions खोज. अविश्कार मिन्स, New Things Often Come Up Over A Period Of Time To Make Our Life Easier. लेकि हमारी Life जो है Easy हो रही है आजकल है ना, तो जैसे Easy होने के लिए हमारी Life को आसान बनाने के लिए है, कुछ नो कुछ नई चीज़े बनती जाते हैं, जैसे पहले लोग पैदल जाते थे, फिर दीरे-दीरे साइकल, बस वगरा, पहले फिर Animals को आए है ना, फिर Animals के बाद मे साइकल का इन्वेंशन हुआ, बाइक हो गई, अपनी ट्रेंज, दूर जाने के लिए ट्रेंज का इन्वेंशन हो गया, ठीके न, फिर एरोप्लेन वगरा, फास्ट स्पीड के लिए, तो लाइफ को एजी मिनाने के लिए, कुछ-कुछ समय के बाद में, नई चीजों का अपने के लिए, many different instruments have been made, अलग-अलग instruments बनाएगे हैं, चीज़े बनाएगे, match the instruments with their uses correctly, तो आपको कुछ instruments दिये हुए हैं, पिक्चर्स में, उनको आपको मैच करना है, करेक्ट, 1, 2, 8 जो आपको लिखे हुए हैं, लेफ्ट साइड में, उनसे मैच करना है, students आप देखिए राइट साइड में आपको पिक्स शो की हुई है, 1, 2, 7 दिखा रखा है वो बिटा, तो वो रॉंग है, 7, 2 टाइम सा गया है, लास्ट वाली पे 8 नमबर कर लीजेगा, आप ये 8 है, पिक्च है ना, तो 8 पिक्स हैं, टोटल 1, 2, 8 और sentences भी आपके पास 1, 2, 8 है, तो हम sentences के आ to look at objects, those are far away, कि दूर की चीजें देखने के लिए, क्या चीज का invention किया हुआ है, हम दूर की चीज पास किससे देख सकते हैं, तो 8 नमबर पे पिक्च देखेंगे, राइट साइड में, दे राखी हमें, टैलिस्कोप, तो टैलिस्कोप से हम पास देख सकते हैं, तो first वाला मै स्ट्राइट कोप, और वो नमबर वन पे दिया हुआ है, रोमन में, हम पिक देखेंगे न, तो first नमबर की जो पिक है, स्ट्राइट कोप की, वो second वाले से मैच होगी, all right students, now third, two way objects, objects को weight करने के लिए, यानि कि हम किसी object को न तोलने के लिए, न आपने के लिए, उसका weight पता करने के लिए, तो right side पे जो 7th number है, वो third से मैच हो जाएगा, ठीक है, three number से right side का 7th pick जो है, वो मैच होगी, now fourth, to calculate, calculate गरना करने, count करने के लिए, किसी का invention हुआ है, calculator, तो pick number second जो है, वो आपकी fourth से मैच हो जाएगी, now fifth, to check temperature, temperature आपको कभी fever हो जाता है, तो किस से check करते हैं, द हुई है, thermometer, तो fifth वाला, six से मैच हो जाएगा, now sixth है, to take photographs, photograph से लेने के लिए हमें camera चाहिए होता है, camera यूज करते हैं, तो वो दे रखा मैं, जब right side pick देखेंगे, थर्ड नमबर पे, तो six वाला, third से मैच हो जाएगा, to store information, seventh वाला है, हमारी information store किस में करते हैं, PC में, computer में कर seventh वाला हो जाएगा, fifth से मैच, now last है हमारा, to know time, time जाने के लिए हम क्या यूज करते हैं, students, watch, clock, ये यूज की जाती हैं, तो fourth नमबर पे हमारे पास दी हुई है वो, तो eighth को fourth से मैच कर देंगे, repeat कर रही हूं मैं, first वाला eight से, second, first से, third, seventh, fourth, second, fifth, sixth से, sixth, third, seventh, fifth, and last eighth है आपका, वो fourth से मैच हो जाएगा, all right students, तो आपका chapter 24 यहां complete होता है, now chapter 25, flying machines, यानि कि उडने वाली machines हैं ये, how under it would be, we could, sorry, how under it would be, if we could fly and reach distance places, कि कितना अच्छा होता है ना, कि अगर हम भी उड सकें और अपने दूर जगे पर पहुँँ सकें, birds can fly, but require certain machines for traveling through air, birds की तरह, जैसे कि हमें जरूरी होती है इस तरीके से, match the flying machine correctly with their names, तो आपको left hand side में आपके, कुछ picks दे रखी हैं, उनको आपको side में, right hand side में जो name हैं, उनसे match करना है, तो मैंने आपको, इसमें जो picks दे रखी हैं, उनके side में आपको, उनके जो name हैं, उनसे match करके बताया हुआ है, देखिए, first pick है आपकी, क्या है वो first pick, yes, seventh है, fourth वाले number है, aeroplane, first, fourth से match हो जाएगा, students, second है जो, six से होगा, helicopter से, third, जो है हमारा, वो second से हो जाएगा, hot air, balloon, fourth हो जाएगा, first से, rocket से, fifth, third वाले से match हो जाएगा, students, parachute, and last, जो six है, वो हमारा, fifth से, satellite से, repeat कर देती हो, first, fourth, second, sixth, third, second, fourth, first, fifth, third, and last, sixth है आपका, वो fifth से match हो जाएगा, alright, students, now, आपका chapter है, 26, who invented them, कि इनको किसने खोजा, किसने बनाया, इसके बारे में है, यह chapter आपका, we use a lot of articles daily, many of which were invented by scientists, scientist जो वैग्यानिक होते हैं, उन्होंने बहुत सारी चीजों को invention किया है, कि हम बहुत सारी articles, जो है, चीजों कम में लेते हैं न, daily के, with the help of hint box, write the names of scientists, who invented the following, आपको नीचे pix दे रखी हैं, और उससे पहले help box दे रखा, उनमें आपको scientist के नेम दे रखा हैं, आपको pix के नीचे उनके scientist का correct name लिखना है, यह नहीं कि help box में जो नेम दे रखा है, as it is, write down कर देना है, तो यह first हमें दिया हुआ है telephone, telephone का जो invention किया था, students वो किया था, Alexander Graham Bell, spelling आप इस में से help box में से देखके फिल करेंगे, Alexander Graham Bell, second है, आपको एक white search sheet दिखाई दे रही होगी, उस पर dots बने हुआ, students यह braille लिपी है, और इसका invention किया था, Lewis Braille ने, यह students blind लोगों के लिए होता है, उनको read करने के लिए यह बनाई गई थी, Lewis Braille ने बनाई थी, इसका invention किया था, इसका, third है steam engine, जिसका invention किया था, James Watt ने, fourth है Microsoft, जिसका invention किया, Bill Gates ने, fifth आपके है, bulb, bulb का, जो invention किया था, inventor थे, वो थे, Thomas Edison, six आपको jeans show रही है, Lewis Strauss ने, इसका invention किया था, seven थे, आपको aircraft show कर राखा है, students, वो है, Orwell Wright, इसके inventor है, वो, last आपको TV show कर राखा है, वो है, John Lloyd Bayard ने, इसका invention किया था, all right students, तो, आपको, जब मैं इसका PDF सेंड करूंगे, तो, आप इसके spelling को, correctly write down कर लेंगे, क्योंकि आपको समझ नहीं हैगा, कि किस मैं से, किसका write down करना है, तो, आज आपके, तीन chapter complete होता है, unit 50, 24, 25 and 26, आपको, इस वीडियो के बाद में, इसका PDF सेंड कर दे रहाएगा, ताकि आप इसके, जो 24, 25 मैच अप है, वो, कर लेंगे, आपको इसको देखके, कहीं mistake नहीं, back में से, आप answer sheet देखके ना करें, उसमें mistakes है students, जो आपको मैं करवा रही हूं, उसी को देखके करें, एंड 26 में जो scientist के name है, इसमें से देखके, आप easily write down कर सकेंगे, और अपना यह work complete कर सकेंगे, okay students, so till then, take care, thank you.